नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका affairs cloud में। तो दोस्तों, drdo एक और बड़ा धमाका करने की फिराक में है। जैसा कि आप सभी लोग जानते होंगे कि चीन की नेवी दुनिया की सबसे बड़ी नेवी बन चुकी है और चीन की नेवी को रोकने के लिए भारतीय defence research and development organisation यानी कि drdo एक प्रलयकाली मिसाइल को बना रहा है। और ये हथियार ऐसा है कि चीन के बड़े से बड़े एयरक्राफ्ट कैरियर को भी राख के ढेर में तब्दील कर देगा। और इस मिसाइल के बारे में जानने से पहले जो चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि यहाँ पर हर रोज डिफेंस से जुड़ी खबरें मिलती हैं। तो चलिए दोस्तों, बिना आपका समय बर्बाद किए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। दरअसल दोस्तों, चीनी नेवी की बढ़ती दादागिरियों के चलते भारत अब एक ऐसे हथियार को बनाने जा रहा है जो चीन के एयरक्राफ्ट कैरियर को भी डुबा कर रख देगा। और आपको मालूम होगा कि जो नेवी के एयरक्राफ्ट कैरियर होते हैं वो तीनों ही सेनाओं में सबसे महंगा हथियार होते हैं और ये एयरक्राफ्ट कैरियर किसी शहर के बराबर होते हैं और उनको डुबाने के लिए किसी बड़ी मिसाइल की भी आवश्यकता पड़ती है। और इन एयरक्राफ्ट कैरियर की ताकत का अंदाजा ऐसे लगाया जा सकता है कि एक अकेला एयरक्राफ्ट कैरियर किसी भी छोटे मोटे देश को घंटों में राख के ढेर में तब्दील कर सकता है और एक अकेला एयरक्राफ्ट कैरियर पूरी जंग का रुख बदलने का भी दमखम रखता है। और शायद आप सभी लोगों को याद होगा कि 1971 की जंग भारत का एकलौता एयरक्राफ्ट कैरियर आईएनएस विक्रांत ने पूरे पाकिस्तानी सेना को रोक कर रखा था और पाकिस्तान भारत के आईएनएस विक्रांत के आगे घुटने टेकने पर मजबूर हो गया था। और इन दिनों चीन अपनी नेवी के इन्हीं एयरक्राफ्ट कैरियर को बड़े पैमाने पर बना रहा है ताकि हिंद महासागर में भारत पर दबाव बनाया जा सके। और आपको बता दूं कि पहले चीन एक भी एयरक्राफ्ट कैरियर का इस्तेमाल नहीं करता था, जबकि भारत उस समय दो-दो एयरक्राफ्ट कैरियर को ऑपरेट करता था। जबकि बीते कुछ सालों में ही चीन ने अपने नौसेना की ताकत को बढ़ाते हुए दो एयरक्राफ्ट कैरियर को शामिल कर चुका है। और इतना ही नहीं, चीन तीन एयरक्राफ्ट कैरियर बहुत ही तेजी के साथ बना रहा है। वहीं भारत के पास अभी दो ही एयरक्राफ्ट कैरियर मौजूद हैं, जिनमें से आईएनएस विक्रांत अभी हमारी नेवी में शामिल नहीं किया गया है और उसका अभी समुद्री ट्रायल चल रहा है। और चीन की बढ़ती नेवी की ताकत की वजह से भारत तबाही मचाने वाले हथियार पर कार्य करना स्टार्ट कर चुका है। और ये हथियार कोई ऐसा वैसा नहीं बल्कि drdo चीन के एयरक्राफ्ट कैरियर को तबाह करने के लिए परमाणु एंटी शिप मिसाइल बना रहा है। और drdo जिस मिसाइल को बना रहा है उस मिसाइल का नाम है agni prime asbm. और asbm का मतलब है कि एंटी शिप बैलिस्टिक मिसाइल। और आप लोग इस मिसाइल को agni prime missile मत समझ लेना, क्योंकि इस मिसाइल का बेस तो अग्नि मिसाइल पर ही निर्मित है, लेकिन यह मिसाइल एडवांस टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके मूविंग टारगेट को भी तबाह करने में सक्षम होगी। और यह मिसाइल ऐसी होगी कि यह manoeuvrable re entry vehicle technology का इस्तेमाल करके बड़े से बड़े चलते फिरते एयरक्राफ्ट कैरियर पर भी अचूक परमाणु हमला कर सकेगी। और ये मिसाइल बिल्कुल भारत की अग्नि फाइव मिसाइल की ही तरह कार्य करेगी और इस मिसाइल का टारगेट होंगे बड़े से बड़े जंगी जहाज़ और एयरक्राफ्ट कैरियर्स। और इस मिसाइल की रेंज होगी दो से ढाई हज़ार किलोमीटर, यानी कि यह मिसाइल ढाई हज़ार किलोमीटर तक चीन के बड़े से बड़े एयरक्राफ्ट कैरियर को भी तबाह करने में सक्षम होगी। वहीं drdo के मुताबिक यह मिसाइल परमाणु हमला करने में सक्षम होगी और इस मिसाइल में खास तरह के वारहेड का इस्तेमाल होगा, जिससे शायद ही किसी तरह के शिप्स या एयरक्राफ्ट कैरियर बच पाएं। और 11 टन वजनी यह मिसाइल 14000 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से उड़ान भरेगी, जिसे चीन का कोई भी मिसाइल डिफेंस सिस्टम मिसाइल को रोक नहीं पाएगा और जल्द ही यह मिसाइल बनकर तैयार हो जाएगी। तो दोस्तों, अब आप लोगों का क्या कहना है drdo की इस मिसाइल पर कमेंट में जरूर बताएं और लाइक शेयर सब्सक्राइब करके घंटी वाले बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि डिफेंस से जुड़ी खबरें आप तक पहुंचती रहें। धन्यवाद।